Welcome back guys to our YouTube channel Digital Tyari. मेरा नाम है चेतन पारिक। RS Aggarwal की इंग्लिश वाली बुक सॉल्व कर रहे हैं, time and distance चैप्टर चल रहा है, उसके अंदर पार्ट नंबर ट्वेंटी अपन शुरू करने जा रहे हैं। तो देखते हैं पहला सवाल क्या है। फर्स्ट क्वेश्चन है, A and B starts, A and B are two stations ten kilometre apart. A man P starts from A and travel towards B at the rate of three kilometre per hour, whereas another man Q starts from B and travel towards A at the rate of two kilometre per hour. When and where do they meet? दो स्टेशन है ए और बी, हिंदी में भी समझा देता हूँ हिंदी वाले स्टूडेंट्स के लिए। दो स्टेशन है ए एंड बी, डायग्राम की हेल्प से साथ साथ में भी समझते रहे। दोनों के बीच की डिस्टेंस आपको दे रखी है, कितनी दे रखी है, दस किलोमीटर। अब ये आगे कह रहा है कि ए से एक आदमी है पी और बी से एक आदमी है क्यू, वो दोनों एक दूसरे की तरफ रवाना हो रहे हैं। ठीक है, दोनों की स्पीड भी दे रखी है। ये वाला जो आदमी है वो तीन किलोमीटर पर आवर की स्पीड से रवाना हो रहा है और ये दूसरा वाला जो आदमी है वो दो किलोमीटर पर आवर की स्पीड से रवाना हो रहा है। दोनों की स्पीड दे रखी है। तो आपको सवाल में पूछा है कि दोनों रास्ते में कहीं ना कहीं मिलेंगे, तो वो कितनी देर बाद मिलेंगे और कहाँ पे मिलेंगे, ये आपको पूछा गया है सवाल में। तो सबसे पहले तो देख लो कि इनको अगर मिलना है तो दोनों को मिलकर ये दस किलोमीटर की दूरी कवर करनी है, दस किलोमीटर की दूरी कवर करनी है। डिस्टेंस अपॉन स्पीड क्या होता है, टाइम होता है। ये छोटा सा फॉर्मूला आपको याद ही है। तो डिस्टेंस अपने पास दस दे रखी है, ये जो दस की जो डिस्टेंस है दस किलोमीटर की, दोनों मिलकर पूरी कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे अपन रिलेटिव स्पीड काम में लेंगे, किसी एक व्यक्ति की स्पीड काम में नहीं लेंगे। तो इसकी स्पीड तीन है, इसकी स्पीड दो है, दोनों की रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। दोनों अपोजिट डायरेक्शन में आ रहे हैं, इस वजह से दोनों की स्पीड ऐड हो जाएगी। तो यहाँ पे इसमें पाँच का डिवाइड लगा देते हैं, तो दस बटा पाँच कितना आ जाएगा, दो घंटे। यानी वो दो घंटे बाद रास्ते में कहीं ना कहीं मिलेंगे। आई बात समझ में? तो अब दो घंटे करके तो ये वाला भी है और ये वाला भी है, अब दोनों में से कौन सा है, तो उसमें एक चीज़ और चेक करनी पड़ेगी कि वो ए से कितनी दूर पर मिले। ये यहाँ पे, यहाँ से ए है, ये रास्ते में कहीं पे भी मिले होंगे तो वो पॉइंट ए से कितना दूर है ये आपको चेक करना है। तो ये तो मुझे पता है कि वो दो घंटों के बाद में मिले हैं, ये तो मुझे पता है कि वो दो घंटों के बाद में मिले हैं। तो अपन चेक कर लेते हैं कि यहाँ से ये जो पी, पी रवाना हुआ है वो दो घंटे बाद कहाँ तक पहुंचा होगा। तो ये एक घंटे में अगर तीन चलता है तो दो घंटे में कितना चलेगा, छः चलेगा। इसका मतलब क्या है कि ए से छः किलोमीटर दूर और बी से चार किलोमीटर दूर वो रास्ते में कहीं ना कहीं पे मिले हैं। तो अपन को सवाल में ए से कंपेयर करते हुए पूछा है तो अपना आंसर कितना होगा, ए से छः किलोमीटर दूर। इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए जो है अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? सिंपल सा सवाल था। रिलेटिव स्पीड के कुछ सवाल अपन ने लास्ट पार्ट के अंदर शुरू कर दिए थे, बस उसी को ही कंटिन्यू करते हुए चल रहे हैं अपन। बढ़ते हैं अगले सवाल की और अगला सवाल क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, two cars X and Y starts from places A and B respectively which are 700 kilometre apart at 9 A M. यहाँ पे ये कह रहा है कि दो कार है एक्स और वाई, वो दो अलग अलग जगह है ए और बी, ये इस तरीके से दो अलग अलग जगह बना दी अपन ने यहाँ पे, यहाँ से, और दोनों जगहों के बीच की दूरी अपन को दे रखी है 700 किलोमीटर।
यहाँ से एक कार एक्स रवाना हो रही है, यहाँ से एक कार वाई रवाना हो रही है। ये अपन को क्लियर दे रखा है सवाल में। आगे कह रहा है both the cars run at an average speed of 60 kilometre per hour. दोनों कार की जो स्पीड है वो 60 किलोमीटर प्रति घंटा है, ये अपन को दे रखा है सवाल में। यानी यहाँ से ये जो कार जा रही है वो भी 60 की स्पीड से जा रही है, यहाँ से ये जो कार जा रही है वो भी 60 की स्पीड में जा रही है, ठीक है। उसके बाद आगे क्या कह रहा है, car X stops at 10 A M and again starts at 11 A M while the other car continues to run without stopping. ये कह रहा है कि कार साथ में, हालांकि दोनों कारें 9 बजे साथ में रवाना हुई थी, दोनों वाला अपनी अपनी जगहों से, लेकिन क्या हुआ कि कार एक्स जो है वो 10 बजे तक चली, उसके बाद रुक गई और उसके बाद वो 11 बजे चलना शुरू करती है। जबकि कार बी, दूसरे वाली जो कार है कार वाई, वो विदाउट स्टॉपिंग चलती है, वो मतलब कहीं पे रुकती नहीं है और कंटिन्यूसली चलती जा रही है। तो आपको पूछा है सवाल में the two cars cross each other at, दोनों कार एक दूसरे को कितने बजे पार करेगी, आपको सवाल में पूछा गया है। सवाल I hope पूरी तरीके से आपको समझ में आ गया। पहले वीडियो को पॉज करें, खुद ट्राई करें, उसके बाद यहाँ पे अपना सॉल्यूशन चेक करें। अब देखो सवाल क्या कह रहा है कि 9 बजे दोनों रवाना हुए थे, दोनों जो है 9 बजे रवाना हुए थे और 11 बजे तक की सिचुएशन अपन को दे रखी है कि भाई पहले तो एक्स चला था 1 घंटा, फिर 10 से 11 एक घंटे तक वो चला ही नहीं था, फिर 11 बजे वापस शुरू करता है। लेकिन जो दूसरी कार थी वो कंटिन्यूसली चलती जा रही है। दोनों की एक बार 11 बजे तक की सिचुएशन क्या है वो डायग्राम के अंदर ड्रॉ कर लेते हैं। सबसे पहले मैं इस कार की बात कर लेता हूँ। ये कार तो नॉन स्टॉप चल रही है, कहीं पर भी नहीं रुक रही है। तो 9 बजे से लेकर 11 बजे तक ये कार कंटिन्यूसली चलती जा रही है। इसका मतलब क्या हुआ, 9 से लेकर 11 के बीच में कितना टाइम होता है, 2 घंटे का टाइम होता है। इसका मतलब क्या है कि ये जो कार है वो 2 घंटे तक कंटिन्यूसली चल गई है। यानी एक घंटे में अगर 60 चलती है तो 2 घंटे में कितना चलेगी, 120 किलोमीटर चलेगी। यानी ये कार यहाँ से यहाँ तक 120 किलोमीटर दूरी पर आ चुकी है। ये कार 120 किलोमीटर दूरी के ऊपर आ चुकी है। यहाँ तक क्लियर है। लेकिन ये जो कार थी शुरुआत वाली वो क्या करती है, 10 बजे तक तो चलती है। देखो car X stops at ten M, nine बजे तो शुरू होती है, 9 बजे शुरू होती है और 10 बजे रुक जाती है। फिर वो 11 बजे वापस शुरू करती है। तो सबसे पहले तो देखो कि 9 से 10 यानी एक घंटा, एक घंटे में कितना चल लेगी वो 60 किलोमीटर चल लेगी। यहाँ से यहाँ तक आई 60 किलोमीटर इसने चल लिया। अब 10 बजी है, अब 10 से 11 बजे तक वो चल नहीं रही है, वो रुकी हुई पड़ी है। यानी एक घंटे तक वो जहाँ पे थी वहीं पे पड़ी रही। अब वो चलना शुरू करेगी यहाँ से और ये यहाँ से। ये 11 बजे का डायग्राम मैंने आपके सामने बना दिया। 9 बजे सब शुरू हुआ था, 11 बजे की क्या सिचुएशन है, तो ये रही सिचुएशन अपने सामने, ठीक है। अब आपको सवाल में पूछा गया है कि वो रास्ते में अगर मिलती है तो वो कितने बजे मिलेगी, आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो रास्ता कितना है, ये वाला रास्ता कवर करना है इन दोनों को मिलकर। तो ये रास्ता है कितना, देखो 120 तो ये और 60 ये 180, मतलब 700 में से 180 तो पार ही कर लिए गए हैं। पीछे कितने बचे अपने पास, 520। 700 में से 180 किलोमीटर तो कवर कर लिए गए हैं, पीछे कितने बचे होंगे, 520 बचे होंगे। ये 520 किलोमीटर दोनों को मिलकर कवर करना है। दोनों को मिलकर अगर कवर करना है, दोनों की स्पीड कितनी कितनी है, देखो 60 60 है, तो 60 और 60 कितनी हो जाएगी, 120 हो जाएगी। फिर से अपोजिट डायरेक्शन में आ रहे हैं, ये जो डिस्टेंस है दोनों मिलकर कवर कर रहे हैं, रिलेटिव स्पीड काम में लेंगे, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में आ रहे हैं तो ऐड कर लेंगे, कितना हो जाएगा 120। ये अपन इसको सॉल्व कर लेंगे।
दो से काट देते एक बार छब्बीस, या चार से ही काट लेते, चलो दो से ही काट लिया एक बार, ये तेरह और ये तीन, कितना मिल रहा है तेरह बटा तीन। तेरह बटा तीन का मतलब कितना होता है, चार सही एक बटा तीन। कितना मिल गया मुझे, चार सही एक बटा तीन घंटे, यानी ग्यारह बजने के बाद में इतना टाइम और लगने वाला है। तो ग्यारह बजने के बाद में चार घंटे तो यूं के यूं पूरे के पूरे लग रहे हैं, तो ग्यारह बजने के बाद में चार घंटे, देखो ग्यारह तो बज ही चुके थे, इसके अंदर आप चार घंटे और ऐड करते हो तो कितने बज गए, तीन बज गए। उसके बाद ये वन थर्ड अभी और ऐड करना है, एक घंटे का वन थर्ड कितना होता है, बीस मिनट होता है, यानी तीन बज के बीस मिनट, यानी दोपहर को तीन बज के बीस मिनट पर वो जो गाड़ियां हैं दोनों वो आपस में एक दूसरे को क्रॉस करेगी। ठीक है, I hope अच्छी तरीके से आपको सवाल समझ में आ चुका है। बहुत ही सिंपल सा सवाल है और अच्छा सा सवाल है। बढ़ते हैं अगले सवाल की और अगला क्वेश्चन क्या है, A train started from station A and proceeded towards station B at the speed of 48 kilometer per hour. 45 minutes later, another train started from station B and proceeded towards station A at 50 km per hour. If the distance between the two stations is 232 km, at what distance from station A will the trains meet? लगभग इसी टाइप का सवाल है, जो भी अपन दो तीन सवाल अभी तक करते हैं उसी टाइप का सवाल है। क्या कह रहा है सवाल, डायग्राम की हेल्प से साथ साथ में समझते जाएं, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स भी हैं अगर आप तो। क्या कह रहा है सवाल कि दो स्टेशन है ए और बी, दो स्टेशन बना देते हैं अपन यहाँ पे ए और बी, दोनों के बीच की दूरी अपन को दे रखी है कि 232 किलोमीटर है। दोनों के बीच की दूरी कितनी दे रखी है, 232 किलोमीटर दे रखी है। ये कह रहा है कि स्टेशन ए से एक कार रवाना होती है या एक ट्रेन रवाना होती है स्टेशन बी की तरफ 48 की स्पीड से, मतलब यहाँ से एक ट्रेन रवाना हुई, इस तरफ जा रही है 48 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, और उसके 45 मिनट बाद में देखो ये कह रहा है 45 minutes later another train started from station B and proceeded towards station A. 45 minute के बाद में ये जब रवाना हुई उसके 45 मिनट बाद में यहाँ से एक दूसरी ट्रेन और रवाना होती है। किस स्पीड से रवाना हो रही है, 50 की स्पीड से रवाना हो रही है। यहाँ से जो भी ये ट्रेन चलने वाली है वो किस स्पीड से जाने वाली है, वो जा रही है 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। तो आपको पूछा है कि ये दोनों ट्रेन अगर रास्ते में कहीं पे मिलेगी तो वो जो पॉइंट है वो स्टेशन ए से कितना दूर होगा, ये आपको फाइंड करना है। ठीक है, तो वन बाई वन शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले तो क्या है कि ये ट्रेन पहले रवाना हुई थी, इसके 45 मिनट बाद में ये ट्रेन रवाना हुई है, है नहीं है, 45 मिनट बाद ये रवाना हुई है। तो ये जब रवाना होगी तब तक ये कुछ ना कुछ डिस्टेंस ट्रेवल कर चुकी होगी, 45 मिनट के अंदर अंदर कुछ ना कुछ डिस्टेंस ट्रेवल कर चुकी होगी। तो वो देख लेता है कि इसने कितनी दूरी तय कर ली है। ठीक है, तो मुझे ये पता है सवाल के अंदर कि 48 किलोमीटर पर आवर इसकी स्पीड है, 48 किलोमीटर पर आवर इसकी स्पीड है, और ये कितने समय तक चली है, 45 मिनट तक चली है। तो स्पीड को जब अपन टाइम से मल्टीप्लाई करते हैं, टाइम मिनट के अंदर है, इसको आवर में चेंज करने के लिए 60 से डिवाइड कर देता हूँ, तो स्पीड इंटू टाइम अपन को क्या मिलता है, डिस्टेंस मिलता है एक तरीके से। तो यहाँ से मुझे मिल जाएगी डिस्टेंस कितनी मिल जाएगी, देखो 15 से 3 बार में, 15 से 4 बार में, चार से काट दिया बारह बार में, और बारह इंटू तीन कितना होगा छत्तीस, यानी छत्तीस किलोमीटर की दूरी जो है तय की जा चुकी है इस ट्रेन के द्वारा जब तक ये ट्रेन चलना शुरू करेगी। मतलब मैं यहाँ अब ये डायग्राम अगर थोड़ा बनाऊँ तो ये यहाँ पे पहुँच चुकी है, छत्तीस किलोमीटर की दूरी तय की जा चुकी है, ठीक है। अब पीछे कितनी दूरी बची है देखो, दो सौ बत्तीस में से अगर आप छत्तीस माइनस कर रहे हो तो पीछे कितना बचेगा, वन नाइन्टी सिक्स बचेगा। पीछे कितना बच जाएगा, वन नाइन्टी सिक्स बच जाएगा। यानी अब ये वन नाइन्टी सिक्स किलोमीटर की दूरी अपन को कवर करनी है, दोनों ट्रेन को मिलकर करनी है। ये ट्रेन अब यहाँ से है और ये ट्रेन यहाँ से रवाना हो रही है, तो वन नाइन्टी सिक्स किलोमीटर की डिस्टेंस ट्रेवल करनी है, दोनों को मिलकर ट्रेवल करनी है। तो दोनों की मिलकर जो इसकी स्पीड है, रिलेटिव स्पीड, वो कितनी हो जाएगी, एक की तो फिफ्टी है और एक की फोर्टी एट है, कुल मिला के कितना हो गया देखो नाइन्टी एट हो गया। कितना हो गया कुल मिला के नाइन्टी एट, ठीक है। अब इसके अंदर जब आप डिवाइड कर रहे हो कितना मिल गया, दो घंटे। कितना मिल गया, दो घंटे, मतलब पैंतालीस मिनट तो वो बीत गए, वो तो ठीक है, इसके अलावा दो घंटे और लगेंगे, यहाँ पे कहीं पे आएंगे और रास्ते में कहीं पे वो मिल जाएंगे। मतलब यहाँ से यहाँ तक दो घंटे तक ये वाली जो ट्रेन है वो चली और वो रास्ते में कहीं ना कहीं मिल ली। तो ये देख लो कि दो घंटे में कितना चली होगी, ट्रेन यहाँ पे थी, दो घंटे में यहाँ से यहाँ तक कुछ ट्रेवल किया होगा उसने, तो एक घंटे में अगर फोर्टी एट करती है तो दो घंटे में कितना कर लिया होगा इसने, नाइन्टी सिक्स कर लिया होगा। तो छत्तीस किलोमीटर ये वाले और नाइन्टी सिक्स किलोमीटर ये वाले, ये डिस्टेंस मिल गई। अपन को ये पूछा है कि ए से कितनी दूरी पर मिली है, तो अपन ऐड कर लेंगे अच्छा नाइन्टी सिक्स को और थर्टी सिक्स को कितना हो जाएगा देखो छः और छः बारह, ये कितना हो गया कुल मिला के दस और तीन तेरह, one thirty two kilometre. One thirty two kilometre मतलब ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, एक ही कॉन्सेप्ट काम कर रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में आ रही है तो रिलेटिव स्पीड को अपन ऐड कर देंगे। क्लियर, चलते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है the jogging track in a sports complex is 726 metres in circumference. एक जॉगिंग ट्रैक है किसी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के अंदर, उसकी सरकमफेरेंस यानी परिधि आपको दे रखी है 726 मीटर। आगे कह रहा है Deepak and Deepak and his wife start from the same point and walk in opposite direction at 4.5 kilometre per hour and 3.75 kilometre per hour respectively. Deepak और उसकी वाइफ एक ही पॉइंट से उस सर्कुलर ट्रैक के चारों ओर चलना शुरू करते हैं अपोजिट डायरेक्शन में, दोनों की स्पीड आपको दे रखी है। तो ये पूछ रहा है सवाल में they will meet for the first time in, तो वो दोनों रास्ते में कहीं ना कहीं मिलेंगे, तो पहली बार कितनी देर बाद मिलेंगे आपको फाइंड करना है। देखो कुछ इस तरीके से सर्कुलर ट्रैक है, ठीक है, सर्कुलर ट्रैक की जो सरकमफेरेंस है ये अपन को दे रखी है सात सौ छब्बीस है। मान लो दीपक इस तरफ जा रहा है, किस स्पीड से जा रहा है, चार पॉइंट पाँच की स्पीड से जा रहा है, और उसकी जो वाइफ है वो किस स्पीड से जा रही है, three point seven five kilometre per hour की स्पीड से जा रही है। दीपक और यहाँ पे वाइफ दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं, सात सौ छब्बीस किलोमीटर सात सौ छब्बीस मीटर उनको ट्रैवल करना है मिलकर, तो रास्ते में कहीं ना कहीं मिलेंगे, तो आपको चेक करना है कितना टाइम लगेगा। तो कुल मिला के देखो डिस्टेंस कितनी ट्रैवल करनी है, सात सौ छब्बीस मीटर ट्रैवल करनी है।
ठीक है। और स्पीड कितनी है, तो दोनों की रिलेटिव स्पीड काम आएगी, क्योंकि ये जो सात सौ छब्बीस दोनों जब भी मिलेंगे, मान लो मैं कहता हूँ यहाँ पे मिल गए एक बार के लिए, मान लो यहाँ पे मिल गए, तो इसका मतलब क्या हुआ कि दीपक यहाँ से यहाँ तक आया और इसकी जो वाइफ थी वो यहाँ से यहाँ तक आई, दोनों ने मिलकर एक तरीके से सर्कल पूरा किया है। मतलब जब भी वो मिलेंगे पहली बार तो दोनों ने मिलकर एक सर्कल तो पूरा किया ही किया है, तो इसलिए मैंने एक सर्कल की डिस्टेंस लिख ली। तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड करते हैं तो टाइम मिल जाता है अपन को, तो डिस्टेंस तो आ गई। स्पीड डिवाइड में तो स्पीड कौन सी लेंगे, रिलेटिव स्पीड लेंगे, क्योंकि ये जो डिस्टेंस है दोनों ने मिलकर कवर की है और अपोजिट डायरेक्शन में, इस वजह से स्पीड को ऐड करेंगे तो दोनों की टोटल स्पीड कितनी हो जाएगी, देखो थ्री पॉइंट सेवन फाइव और कितना दे रखा है फोर पॉइंट फाइव, इन दोनों को ऐड किया तो कितना हो गया, ये देखो यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा वन, ये आ गया eight point two five, eight point two five kilometre per hour उनकी स्पीड है, रिलेटिव स्पीड। अब अपन को सारे के सारे आंसर मिनट्स के अंदर दे रखे हैं, ये अपना जो डिस्टेंस है मीटर के अंदर है और ये किलोमीटर पर आवर के अंदर है। पहले मैं क्या करता हूँ, ये जो किलोमीटर पर आवर है इसको मैं मीटर पर सेकंड में चेंज कर देता हूँ। तो इसको मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए क्या करेंगे अपन, यहाँ पे इसको इंटू पाँच अपॉन अठारह करेंगे, ये यूं का यूं यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, देखो eight point two five into five और अपॉन में जो एटीन था वो तो ऊपर चला जाएगा, अपॉन में जो एटीन था वो मैंने ऊपर भेज दिया। क्लियर है, इतने सेकंड्स अपना आंसर हो गया। अभी ऑप्शन सारे के सारे मिनट्स के अंदर है, पहले इसको चेक कर लेते हैं, थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं क्या मिल रहा है। ये यहाँ से पॉइंट हटेगा और यहाँ पे दो जीरो रख देंगे, उसके बाद में पाँच से इसको काट देते हैं बीस बार में, पाँच से काट दिया चार बार में, इसको जब अपन पाँच से काटते हैं तो एक, तीन आगे चला जाएगा तो छः और दो आगे चला जाएगा तो पाँच बार में। उसके बाद अगर कुछ कटता है यहाँ पे डायरेक्टली तो कुछ कट नहीं रहा है, इतने सारे सेकंड्स है, इसको आप डायरेक्टली पहले मिनट में चेंज कर ले। सेकंड को मिनट में चेंज करने के लिए अपन क्या करते हैं, सिक्सटी से मल्टीप्लाई डिवाइड करते हैं, तो यहाँ पे एक बार सिक्सटी से और डिवाइड कर दिया, फिर देखते हैं कहाँ तक पहुँच रहे हैं अपन। चार से इसको काट दिया मैंने पंद्रह बार में, क्लियर, पंद्रह बार में अपन ने इसको काट दिया। उसके बाद तीन से काट दिया छः बार में, तीन से काट देते हैं इसको अपन पाँच बार में, तीन से काट दिया दो बार में, तीन से काट दिया पाँच और पाँच बार में। उसके बाद अगर कुछ कैंसिल हो रहा है तो कुछ भी नहीं कट रहा है, अब डायरेक्ट मल्टीप्लाई करा देते हैं, छः इंटू दो बारह, यहाँ पर आगे एक चार और एक पाँच, और सात इंटू दो कितना हो गया चौदह। डिवाइड में ये मल्टीप्लाई करना है, अब डिवाइड में कितना है five, fifty five into five पच्चीस और दो कितना हो गया सत्ताईस। अब ये इसको सॉल्व करके देखना है कहाँ तक जा रहा है। लगभग पाँच से अगर मैं करता हूँ टू सेवेंटी फाइव को, पाँच से अगर मैं काटने की कोशिश करता हूँ कहाँ तक कट रहा है, पच्चीस यहाँ पर आ गया दो, पैंतीस और दो सैंतीस, यहाँ पर आ गया तीन, दस और तीन तेरह, मतलब तेरह सौ पचहत्तर तक पूरा पूरा जा रहा है बिल्कुल, यानी पाँच तक तो ये जा ही रहा है कम से कम। पीछे कितना बचेगा मेरे पास, पीछे बचेगा पच्चीस और ये यहाँ पर आ गया सत्ताईस और सेवेंटी सेवन, पॉइंट लगेगा और जीरो आ जाएगा, लेकिन फिर से नहीं जा रहा है, फिर से एक और जीरो आएगा तो दो बार में चला जाएगा, मतलब अप्रोक्सीमेटली फाइव पॉइंट टू समथिंग करके इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, सिंपल सा सवाल है, थोड़ी सी कैलकुलेशन है और कुछ भी नहीं है सवाल के अंदर। बढ़ते हैं अगले सवाल के और अगला सवाल क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, A and B walk around a circular track, they starts at eight M eight A M from the same point in the opposite direction. A and B walk at the speed of two rounds and three rounds per hour respectively. How many times shall they cross each other before 9:30 AM? A और बी दो आदमी हैं, सर्कुलर ट्रैक के चारों ओर चलना शुरू करते हैं। आठ बजे दोनों चलना शुरू करते हैं अपोजिट डायरेक्शन में। दोनों की स्पीड आपको दे रखी है दो राउंड पर आवर और एक ही दे रखी है तीन राउंड पर आवर। तो ये पूछ रहा है कि वो साढ़े नौ बजे तक एक दूसरे को कितनी बार क्रॉस कर चुके होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये सर्कुलर मैंने बना दिया, यहाँ पे ट्रैक बना दिया। ये मान लो इस तरफ ए जा रहा है, ये मान लो इस तरफ बी जा रहा है। ए की स्पीड दे रखी है अपन को टू राउंड्स पर आवर और बी की स्पीड दे रखी है अपन को थ्री राउंड पर आवर। मान लो पहली बार वो जो है यहाँ पे कहीं पे मिले, मान लिया, ठीक है। तो पहली बार वो जब भी मिलेंगे इन दोनों ने मिलकर ये एक सर्कल पूरा किया होगा, दोनों ने मिलकर एक सर्कल तो पूरा ही किया होगा। यानी अपन को अगर टाइम निकालना है, पहली बार वो जब भी मिले होंगे एक सर्कल उनको पूरा करने में जितना भी समय लगा होगा वो निकालने के लिए क्या करेंगे, time is equal to distance upon speed. Distance कितनी है, तो दोनों ने मिलकर एक राउंड पूरा किया तो डिस्टेंस मैंने लिख दिया एक राउंड। और स्पीड कितनी है इसकी है दो राउंड पर आवर, इसकी है तीन राउंड पर आवर, दोनों के मिलकर रिलेटिव स्पीड कितनी हो जाएगी, तो ऐड कर देंगे यानी पांच राउंड पर आवर। तो यहाँ पे मैंने डिवाइड में लगा दिया पांच, तो ये एक बटा पाँच घंटे समय मिल गया मुझे। भाई वो पहली बार कब मिलेंगे, तो एक बटा पाँच घंटे के बाद मिलेंगे। एक बटा पाँच घंटे को मिनट में चेंज करने के लिए साठ से गुणा कर दें, कितने बार में कट गया देखो बारह बार में कट गया, यानी बारह मिनट। यानी वो पहली बार कब मिलेंगे, बारह मिनट के बाद में मिलेंगे। अगली बार कब मिलेंगे, फिर से बारह मिनट के बाद मिलेंगे। अगली बार फिर से कब मिलेंगे, फिर से बारह मिनट के बाद मिलेंगे। तो ऐसे ऐसे अपन चेक कर लेते हैं कि अगर वो आठ बजे शुरू करते हैं तो साढ़े नौ बजे तक कितनी बार वो मिलेंगे। तो पहली बार वो बारह मिनट पे मिले, दूसरी बार चौबीस पे मिलेंगे, तीसरी बार छत्तीस पे मिलेंगे, चौथी बार फोर्टी एट पे मिलेंगे, अगली बार सिक्सटी पे मिलेंगे, अगली बार सेवेंटी टू पे मिलेंगे, अगली बार एट्टी फोर पे मिलेंगे, अगली बार कब मिलेंगे, नाइन्टी सिक्स पर मिलेंगे। लेकिन नाइन्टी सिक्स मिनट अगर आप आठ बजे के अंदर ऐड करते हो तो फिर वो नौ बज के छत्तीस मिनट हो जाएंगे, छः मिनट एक्स्ट्रा हो गए। लेकिन मुझे तो केवल साढ़े नौ बजे तक चेक करना है। तो एट्टी फोर जो है करेक्ट बैठ रहा है। लास्ट कहाँ तक जाएगा ये, नौ बज के चौबीस मिनट तक, उसके बाद में तो एग्जिट कर जाएगा, यानी यहाँ तक सही है, चौरासी मिनट तक केवल सही है। तो कितनी बार वो मिले, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, यानी आठ से लेकर साढ़े नौ बजे तक कुल मिला के वो रास्ते में सात बार एक दूसरे को क्रॉस करेंगे। यानी ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलते हैं अगले सवाल की और अगला सवाल क्या कह रहा है, Two cyclist start on a circular track from a given point but in opposite direction with the speed of 7 meter per second and 8 meter per second respectively. दो साइकिलिस्ट है सर्कुलर ट्रैक पर एक ही पॉइंट से अपोजिट डायरेक्शन में शुरू करते हैं, वही सेम लैंग्वेज है हर सवाल की तरह। एक चलता है सात की स्पीड से, एक चलता है आठ की स्पीड से। आगे अपन को दे रखा है the circumference of the track is 300 metre, जो सर्कल है उसकी परिधि आपको दे रखी है 300 मीटर। तो आपको पूछ रहा है after what time will they meet at the starting point, तो वो शुरुआती बिंदु पर कितनी देर के बाद मिलेंगे। देखो ये सर्कुलर ट्रैक है, ठीक है, यहाँ से मान लो इन्होंने चलना शुरू किया, एक चल रहा है इस तरफ सात की स्पीड से, एक चल रहा है इस तरफ आठ की स्पीड से। अब पहली बार वो मिलेंगे, मान लो यहाँ पे मिले, घूम फिर के अगली बार फिर से कहीं पे मिलेंगे, अगली बार फिर से कहीं पे मिलेंगे, तो ऐसे बार बार वो अलग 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 जगह पे मिलते रहेंगे। लेकिन अपन को सवाल में पूछा है कि वो शुरुआती पॉइंट के ऊपर कब मिलेंगे, शुरुआती पॉइंट के ऊपर कितनी देर बाद मिलेंगे। तो अपन चेक कर लेते हैं कि इनको ये एक सर्कल पूरा करने में इंडिविजुअली कितना कितना समय लग रहा है। पहले तो ये चेक कर लेते हैं तो एक सर्कल पूरा करने में इसको कितना समय लग रहा है ये देख लेते हैं, और दूसरे वाले को कितना समय लग रहा है ये देख लेते हैं। ठीक है, अब दोनों के दोनों ये जो समय है उनका अपन ले लेंगे एलसीएम। जो एलसीएम होगा वही अपन को बताएगा कि शुरुआती बिंदु पर वो आगे जाके कहाँ पे मिलने वाले हैं। बस ये छोटी सी यहाँ पे करनी है। तो 300 किलोमीटर 300 मीटर इसको ट्रेवल करना है सात की स्पीड से, तो इसको टाइम कितना लगेगा। तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, टाइम का फॉर्मूला होगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो सबसे पहले इसके लिए अपन निकालते हैं, तो टाइम कितना आ जाएगा, डिस्टेंस 700 बटा स्पीड 7। ये आ गया अपने पास टाइम कि भाई इतने सेकंड के बाद में इसने ये ये अपना एक चक्कर पूरा कर लेगा। ठीक है, इसके लिए भी बात कर लेते हैं, डिस्टेंस कितनी 300 और स्पीड कितनी 8, इतने समय बाद में ये अपना एक चक्कर पूरा कर लेगा। लेकिन ये एक एक चक्कर अपने अलग अलग समय पर पूरा कर रहे हैं। ये दोनों समय एक दूसरे को कॉन्साइड कब करेंगे, जब अपन इनका लीस्ट कॉमन मल्टीपल लेंगे, लसपा लेंगे। तो बस कुछ भी नहीं करना है, तीन सौ आठ सॉरी तीन सौ बटा आठ और तीन सौ बटा सात का एलसीएम लेना है अपन को। फ्रैक्शन का एलसीएम कैसे लेते हैं, तो ऊपर वालों का एलसीएम और नीचे वालों का एचसीएफ। तो ऊपर वालों का एलसीएम कितना आ रहा है, देखो तीन सौ और तीन सौ का एलसीएम तीन सौ ही होता है, और आठ और सात का एचसीएफ कितना हो रहा है, तो दोनों के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है, इस केस में एचसीएफ कितना होगा, वन ही होगा, और तीन सौ बटा एक कितना होता है, तीन सौ ही होता है, यानी तीन सौ सेकंड। ऑप्शन डी जो है इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है, बढ़ते हैं अगले सवाल की और अगला सवाल क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a distance of 425 kilometre separates two trains moving towards each other at a speed of 200 kilometre per hour. दो ट्रेन है अलग अलग स्टेशन पर है, ये अपन को इस तरीके से डायग्राम बना देते हैं, यहाँ पे देख लेते हैं। दो ट्रेन है जो 425 किलोमीटर की दूरी पर है, आपस में दोनों अलग अलग जगह पे है, और दोनों जो है 200 की स्पीड से एक दूसरे की तरफ चल रही है, 200 की स्पीड से एक दूसरे की तरफ चल रही है। ठीक है, अब आगे क्या कह रहा है, what will be the distance between them after one one hour and thirty minutes, मतलब डेढ़ घंटे के बाद में उन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, if they reduce their speed by half every half an hour, अगर वो प्रत्येक आधे घंटे के बाद में अपनी स्पीड को आधा कर लेते हैं। ठीक है, तो डेढ़ घंटे के बाद में उनकी उन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी। हो क्या रहा है कि इसने शुरुआत की 200 की स्पीड से, इसने भी शुरुआत की 200 की स्पीड से, लेकिन केवल आधे घंटे तक वो अपनी स्पीड से चले, उसके बाद वो क्या कर देते हैं, अपनी स्पीड को आधी कर लेते हैं, उसके और आधे घंटे के बाद अपनी स्पीड को और आधा कर लेते हैं। ठीक है, तो अपन को चेक करना है कि डेढ़ घंटे के बाद इन दोनों ने मिलकर कितना ट्रेवल कर लिया। अब जो बीच में बचेगा वो उन दोनों के बीच की बची हुई डिस्टेंस हो जाएगी, बस ये चेक हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो 200 की स्पीड से इसने चलना शुरू किया, ठीक है, 200 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उसने चलना शुरू किया, लेकिन कब तक चला, वो केवल आधे घंटे के लिए चला, ठीक है। आधे घंटे बाद उसने अपनी स्पीड आधी कर ली थी। तो एक घंटे में 200 किलोमीटर चलता है तो आधे घंटे में कितना चलेगा, 100 किलोमीटर चलेगा, क्योंकि आधा घंटा चेक करना भी 200 किलोमीटर पर आवर में स्पीड है, लेकिन चला तो वो आधे घंटे के लिए ही है, यानी कितना चलेगा ये देखो 100 किलोमीटर चलेगा। 100 किलोमीटर चलने के बाद में जो उसकी स्पीड 200 किलोमीटर पर आवर थी, अब वो कितनी हो जाएगी, 100 किलोमीटर पर आवर हो जाएगी। और ये भी सेम कर रहा है, ये भी क्या कर रहा है, पहले आधे घंटे तक तो अपनी 200 की स्पीड से चल रहा है, मतलब 100 किलोमीटर ट्रैवल कर रहा है, उसके बाद अपनी स्पीड 200 की जगह 100 कर लेगा, अब वो 100 की स्पीड से चलेगा, ठीक है। यहाँ तक ये हो गया आधे घंटे की बात। उसके और आधे घंटे बाद की क्या बात है, तो क्या होगा, 100 की स्पीड से चल रहा है ये, ठीक है, आधे घंटे में कितना ट्रैवल कर लेगा, देखो एक घंटे में अगर 100 किलोमीटर ट्रैवल करता है तो आधे घंटे में कितना करेगा, 50 किलोमीटर, यानी ये कितना ट्रैवल कर लेगा, 50 किलोमीटर ट्रैवल कर लेगा। अब 100 की स्पीड कितनी बन जाएगी, 50 की स्पीड बन जाएगी। सेम ये भी करेगा, ये कितना चलेगा, देखो 50 चलेगा, उसके बाद जो स्पीड 100 की थी वो कितनी बन गई, देखो 50 की बन गई। ये एक घंटे का सिचुएशन हो चुका है, आधा घंटा आधा घंटा, ये भी आधा घंटा और आधा घंटा, अभी और आधा घंटा बाकी है, आधा घंटा और चलना है इनको। तो 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है, आधे घंटे तक चलना है तो कितना चलेगा, पच्चीस मीटर, पच्चीस किलोमीटर चलेगा, और ये भी कितना चलेगा, 25 चलेगा। अब ये अपनी स्पीड जो है 50 से 25 कर लेगा और ये अपनी स्पीड 50 से 25 कर लेगा, लेकिन इसकी अब कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि डेढ़ घंटा हो चुका है, आधा घंटा ये वाला, आधा घंटा ये वाला और आधा घंटा ये वाला, डेढ़ घंटे हो चुके हैं। अब चेक कर लेते हैं इन दोनों ने मिलकर कितने डिस्टेंस ट्रेवल किए। देखो 100 और 100 200, 200 और ये 100 कितने हो गए 300, 300 और ये 50 कितने हो गए 350। मतलब ये जो डिस्टेंस है वो 350 किलोमीटर कवर हो चुकी है। 425 में से 350 किलोमीटर कवर हो चुके हैं, तो पीछे कितने बचे होंगे, तो 425 माइनस 350 कितना आ जाएगा, 75 किलोमीटर। तो 75 किलोमीटर यानी ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन में अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? तो आई होप गाइस सारे के सारे सवाल आपको अच्छी तरीके से समझ में आए हैं। आगे आने वाले सवालों को अपकमिंग पार्ट्स के अंदर सॉल्व करेंगे। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.